आज की मैं नया एक्सपीरियंस आपको शेयर करूँ कि एक डीलर और एक कस्टमर के बीच में डील चल रहा था कि भाई प्रॉपर्टी पसंद आ चुकी थी और डीलर ने तीन चार महीना मेहनत करने के बाद उनको प्रॉपर्टी पसंद करवा के डील क्लोज होने वाली थी। बिल्डर का ही रेडी टू मूव OC के साथ प्रॉपर्टी था। कोटेशन में उन्होंने लिख दिया कि ऑक्यूपेंसी सर्टिफिकेट आ चुका था, उसके बाद भी रजिस्ट्रेशन स्टैम्प ड्यूटी gst उन्होंने कोटेशन में लिख दिया था। और वो जब कोटेशन लेके गए और दूसरे दिन उनसे कस्टमर ने फ़ोन उठाना बंद कर दिया उनका। पता है क्यों? क्योंकि उनके घर में उनके बड़े भाई साहब ने बताया कि ऑक्यूपेंसी सर्टिफिकेट आने के बाद gst नहीं लगता है। ऑब्वियस सी बात है, ये बिल्कुल रियलिटी है कि ऑक्यूपेंसी सर्टिफिकेट आने के बाद gst नहीं लगता है, लेकिन आप एक बात अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपको नॉलेज ना हो तो आपका नुकसान भी हो सकता है। और दूसरा, ब्रोकर डीलर जिसने प्रॉपर्टी दिखाया उसका चार पाँच महीने की मेहनत चली गई, उसको सोच समझ के बात करना चाहिए। आपकी जानकारी के लिए भी बता दूँ, ऑक्यूपेंसी सर्टिफिकेट आने के बाद gst नहीं लगता है, सिर्फ रजिस्ट्रेशन स्टाम्प ड्यूटी लगता है और बिल्डर के जो अदर चार्जेस होते हैं या फिर सोसाइटी में सिर्फ जो ट्रांसफर चार्जेस होते हैं वो ही लगता है। तो दोस्तों आप भी जानकारी रखें और साथ ही साथ ये भी देखें कि आपके जो प्रॉपर्टी डीलर हैं उनको भी जानकारी हो कि कौन सा पैसा कहाँ अप्लाई होता है और कहाँ नहीं होता है। नहीं तो दोनों की मेहनत खराब हो जाती है, कस्टमर का भी विश्वास बिगड़ता है, क्योंकि ये जीवन भर का पैसा लगता है, ये बहुत सेंटिमेंटल चीज़ होती है घर। इसमें भी लोग सोच समझ के बात नहीं करते और अपना बिजनेस भी खराब करते हैं और कस्टमर का पैसा भी बर्बाद करते हैं। इन सब चीज़ों को बहुत ध्यान में रखिए और फिर आप काम करें, या फिर ऐसे प्रॉपर्टी डीलर से काम करें जिनको प्रॉपर नॉलेज हो, एकदम से प्रोफेशनल हो, जिनको हर तरह का नॉलेज हो, जिन्होंने 100 200 500 डील किया हो, एक अच्छे टीम को लीड कर रहे हो, तो वैसे लोगों के साथ काम करें जो आपके काम को 100% करेक्ट वे में लेके जाते हैं। दोस्तों वैसे तो मेरे काफ़ी सारे वीडियोस यूट्यूब पे चल रहे हैं जिसमें लीगल की बात करता हूँ। इसमें जो मैंने आज शेयर, आज जो मैंने एक्सपीरियंस किया एक प्रॉपर्टी डीलर और एक कस्टमर के बीच की बात, वो मैंने आपसे शेयर किया है। मिलेंगे दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।